नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। आज देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ आज वयस्क आबादी के सदस्यों को भी रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता खोल दिया है। इस कारणवश कितने बेरोजगार युवा युवती दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ आज कितने वयस्क आबादी के सदस्य करियर के ऑप्शन के तौर पर इस व्यवसाय को चुनना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है और इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है। लेकिन ऐसी परिस्थितियों में आपके मन में सबसे बड़ा सवाल उत्पन्न होता है कि सर जी देसी मुर्गियों का अंडों का उत्पादन कम है। हाँ दोस्तों, यकीनन दूसरी मुर्गियों के तुलना में देसी मुर्गियों का अंडों का उत्पादन कम है। ऐसी परिस्थितियों में आपका सवाल था कि सर दूसरी कोई ऐसी मुर्गी बताइए कि जिसके माध्यम से अंडों का उत्पादन अधिकतम हो, जिस माध्यम से कम से कम लागत में कम से कम खर्चे में हम लाखों का मुनाफा प्राप्त कर पाए। तो ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों एक बेहतरीन मुर्गियों का चुनाव करके लाया हूं दोस्तों, जिसमें आज हम देखने वाले हैं कि अगर आपको अंडों का उत्पादन लेना है, अगर आपको लेयर फार्म बनाना है तो आप कीजिए RIR इस मुर्गी का चुनाव। हाँ दोस्तों, रोड आइसलैंड रेड नाम की इस मुर्गी का चुनाव करके सिर्फ 500 मुर्गियों का फार्म तैयार करके आप हर माह कमा सकते हो 75,000 का मुनाफा। लेकिन इसके लिए क्या करना है, किस प्रकार से करना है, इसकी सटीक जानकारी पाने के लिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आ जाए तो जरूर लाइक कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों को यहां पर लिंक के दौरान जो है दोस्तों वीडियो शेयर कर दीजिए। और रही बात आपके सब्सक्राइब करने की, तो दोस्तों आप सभी मुर्गी पालक भाइयों को, किसान भाइयों को मैं हाथ जोड़कर अनुरोध करना चाहता हूं। दोस्तों आप सभी को मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए क्या करना है, इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आना है। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर यहां पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, देसी मुर्गियों को एक अच्छा वहां पर ऑप्शन कौन सा है, और हमें लेयर का फार्म बनाना है। लेयर मुर्गियों का फार्म यानी कि अंडों का फार्म, और फिर दुनिया की सबसे बेहतरीन मुर्गी तो देसी मुर्गी मैं मानता हूं, लेकिन देसी मुर्गी अंडों का उत्पादन कम देती है, आपको इसका यहाँ पर इस्तेमाल नहीं करना है। तो दूसरा ऑप्शन है दोस्तों रोड आइसलैंड रेड। हाँ दोस्तों, देसी मुर्गी की हम शक्ल इसे कहा जाता है। दोस्तों देसी मुर्गियों से इसकी तुलना की जाए तो वेट सेम, अंडों का उत्पादन लेकिन दुगना, और साथ ही साथ में सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है दोस्तों, यह मुर्गी जो होती है ये पूरी तरीके से लाल रंग की होती है, इसका पंजा पीला होता है, पहचानने में बहुत आसान होता है। फिर ये प्योर देसी है क्या? नहीं, लगभग 70-80% तक आप इसे देसी कह सकते हैं, 20-30% ये क्रॉस में आते हैं क्योंकि ये उन्नत किस्म है दोस्तों। इसके माध्यम से अंडों का उत्पादन बढ़ाना एक में यहाँ पर उद्देश्य था, और ये मुर्गी सिर्फ अंडों के लिए है, इसका मीट पर्पस के लिए आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। तो फिर ऐसी परिस्थितियों में सर जी हमें बताइए कि 500 मुर्गियों से 75,000 का तो शुद्ध मुनाफा होगा, लेकिन इसमें खर्चा कितना आएगा, फीड का खर्चा आपने माइनस किया है नहीं किया है, सभी जानकारी यहाँ पर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, 500 मुर्गियां हमें जो है RIR की लेनी है और उसके साथ एक 70-80 मुर्गे लेने हैं जो उसके लिए लगेंगे। इस माध्यम से फार्म शुरू हो जाएगा, काम कारोबार हम कर लेंगे। 500 मुर्गियों के माध्यम से क्या आपको पता है कि अंडों का प्रोडक्शन डेली कितना होगा? तो जो ये मुर्गी है 75% तक अंडे देती है, यानी सौ, सौ मुर्गियां संभालोगे तो 75 अंडे मिलेंगे, यानी 500 मुर्गियों के पीछे कम से कम 375 से लेकर 400 अंडे मिलना तय मान लीजिए। लेकिन हमें कम से कम पकड़ना है। हम यहाँ पर पकड़ते हैं कि चलो बाबा इतना भी नहीं, 385 अंडे यहाँ पर मिल जा रहे हैं। तो 350 अंडों का कैलकुलेशन करना बेहद यहाँ पर ज़रूरी है। तो 350 अंडों की बात करें तो 350 अंडों के माध्यम से 10 का ही रेट पकड़ लीजिए, पूरे भारतवर्ष में आसानी से इतना रेट तो मिल जाता है। तो 350 गुना 10 यानी तकरीबन 3500 रुपये की आपको यहाँ पर आमदनी होगी। लेकिन ये शुद्ध मुनाफा होगा क्या? तो नहीं। इसमें से फीड का खर्चा आपको घटाना होगा, फीड और टीकाकरण का खर्चा पकड़ेंगे तो यहाँ पर आपको मैं ऐसा फार्मूला दूंगा कि जिस माध्यम से आपका फीड का खर्चा 1.5 से लेकर 2 रुपये में भी एडजस्ट हो जाएगा। इसे 25 से 30 ग्राम लेयर फीड देना है, 25 से 30 ग्राम तक इसे सूखा फीड देना है, बाकी फ्री का फीड देना है। और यह मुर्गी आप खुले में भी 100% छोड़ सकते हो।
ऐसी परिस्थितियों में देखोगे दोस्तों तो इस मुर्गी के माध्यम से होने वाला फीड का खर्चा ज़्यादा से ज़्यादा एक हज़ार तक हो सकता है, तो इससे कम में ही बैठेगा और मैं बिठा कर दे सकता हूँ दोस्तों। लेकिन अगर आपको बिठाना है, नॉलेज पाना है, मार्गदर्शन पाना है, प्रशिक्षण पाना है तो आप तुरंत संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर मैं ये बेहतरीन जानकारी आप तक पहुँचाता हूँ। अगर आपको मेरे साथ जुड़ना है, रजिस्ट्रेशन करना है और लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है तो कश्मीर से कन्याकुमारी तक, गुजरात से बंगाल तक आपको करता हूं आमंत्रित। संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर और कॉल करने के बाद आपकी बातचीत उदय लाड यानी मुझसे हो जाएंगे। मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। उसके बाद ठीक लगा जुड़ जाए, नहीं लगा छोड़ दीजिए, किसी पर कोई भी जोर ज़बरदस्ती यहाँ पर नहीं है। तो दोस्तों ये बात हो गई देखो 500 मुर्गियों की और ये रजिस्ट्रेशन की बात थी। तो 500 मुर्गियों के माध्यम से 350 अंडे मिले, कम से कम 10 के हिसाब से बेचे तो 3500 की आमदनी हमारे हाथ में आई। अब ये 3500 में से हमने फीड का खर्चा और टीकाकरण का खर्चा प्रति मुर्गी दो रुपये माइनस भी कर लिया तो ज़्यादा से ज़्यादा एक हज़ार रुपये होगा, इससे कम में ही होगा, लेकिन हज़ार रुपये पकड़ लीजिए। अभी 3500 में से 1000 को माइनस कर दोगे तो 2500 का आपको शुद्ध मुनाफा प्रतिदिन होगा। हर माह आपको मिलने वाला शुद्ध मुनाफा पिछहत्तर हज़ार तक होगा। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों सोच कर देखिए कि आप साल भर में 9 लाख कमा रहे हो, लेकिन इसमें देखिए जो ज़्यादा मेहनत करेगा, दिमाग का इस्तेमाल करेगा, नई नई तरकीबें लाएगा, उसका शुद्ध मुनाफा यहाँ पर दोस्तों 80 से लेकर नब्बे हज़ार तक भी पहुँच सकता है। और अगर आपसे कोई गलतियाँ हो गई, आपने बहुत केयरफुली नहीं किया तो आपका मुनाफा बीस तीस हज़ार तक भी लुढ़क सकता है। यानी कि जित, जिसकी ज़्यादा मेहनत उसको आमदनी ज़्यादा होगी। लेकिन आपका जो बहुत दिनों से सवाल था कि सर देसी मुर्गियों को ऑप्शन क्या है, देसी मुर्गियों के एवज़ में हम अगर दूसरी मुर्गियों का चुनाव करें तो एक बेहतर मुर्गी बताइए कि जो साल भर में अंडों का उत्पादन बेहतर देगी और उस माध्यम से हम आगे अच्छे तरह से बढ़ पाएंगे। तो ये थी रोड आइसलैंड रेड मुर्गी, जिसका 500 मुर्गियों का फार्म तैयार करके आप आसानी से देखिए हर माह पिछहत्तर हज़ार का मुनाफा कमा सकते हो। पिछहत्तर का ठीक ना लगे तो 50 से लेकर साठ हज़ार का मुनाफा तो आप यकीनन यहाँ पर प्राप्त कर सकते हो। तो दोस्तों अभी आपको तो ये मुर्गी का चुनाव किस प्रकार से करना है, इनका टीकाकरण, फीड मैनेजमेंट है, इनके लिए शेड किस प्रकार से बनाना है, इसकी कुछ भी जानकारी नहीं है। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों एक ऐसा व्यक्ति चाहिए कि जिसकी उंगली थाम कर आगे आप बढ़ सकते हो। तो मैं आपके लिए तैयार हूँ, मैं आपकी उंगली पकड़ने के लिए तैयार हूँ, मैं आपको ज़ीरो टू हीरो बनाने के लिए तैयार हूँ, मैं आपको उत्पादन से लेकर मार्केटिंग तक सहायता करने के लिए तैयार हूँ, और वह भी केवल दोस्तों पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर। और यह भी फीस मैं मेरे लिए नहीं लेता हूँ दोस्तों, मेरे साथ जो टीम काम करती है, जो वहाँ पर एनालिसिस के आंकड़े मुझ तक पहुँचाती है, उनकी पेमेंट करने के लिए रहता है। इसलिए दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया है कि मैं सिर्फ ज़माने ज़माने के लिए हूँ, कमाना मेरा उद्देश्य नहीं है और मैं आखिरी सांस तक इसी को ही अभिप्रेत करता हूँ, आगे चलता जाऊँगा। अगर आपको मेरे साथ जुड़ना है, लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है, मेरा गाइडेंस पाना है, मार्गदर्शन पाना है, ट्रेनिंग एवं प्रशिक्षण पाना है, तो आप तुरंत संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर।
और डिस्क्रिप्शन में आपको इंडियन मुर्गी पालन इस व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक भी दिखाई जाएंगी, यहाँ पर आप मुफ्त में जुड़ सकते हैं, वहाँ पर जाके कृपया ज्वाइन हो जाइए। तो दोस्तों यह था पूरा वीडियो जिसमें मैंने आपको पाँच सौ दे पाँच सौ RIR मुर्गियों से किस प्रकार से आप यहाँ पर हर माह पिछहत्तर हज़ार का मुनाफा प्राप्त कर सकते हो इसकी जानकारी दी। ये जानकारी आपको कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल ज़रूर कर दीजिए। लेकिन रही बात शेयर करने के तो personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat इनका इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। और रहा होगा आपका सब्सक्राइब तो हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं, दोस्तों आप सभी को मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।